नमस्कार, aaj ki khabar में आपका स्वागत है। मैं हूँ दिवाकर मिश्रा। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव का यह कथन कि उत्तर प्रदेश कस्टोडियल डेथ के मामले में नंबर वन है, यूँ ही नहीं है। जी हां, आज हम आपको उत्तर प्रदेश में कस्टोडियल डेथ की कलंक कथा सुनाने जा रहे हैं। आंकड़े बताते हैं भाजपा राज में कस्टोडियल डेथ के मामले बढ़ गए हैं। चाहे वह 12 दिसंबर को कानपुर देहात के रनिया थाने में व्यापारी बलवंत सिंह की कस्टोडियल डेथ का मामला हो या 9 नवंबर 2021 को कासगंज थाने में 22 साल के लड़के अल्ताफ की हिरासत में मौत का केस, यूपी कस्टोडियल डेथ का प्रदेश बनता जा रहा है। इस बात की पुष्टि जुलाई 2022 में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय के लोकसभा में दिए गए बयान से होती है, जिसमें उन्होंने बताया था कि साल 2021-22 में हिरासत में हुई कुल 2544 मौतों में से 501 मौतें अकेले यूपी में हुई, जो देश में कस्टोडियल डेथ का 1/5 है। इससे पहले 2020-21 में उत्तर प्रदेश में हिरासत में हुई मौत के चार सौ इक्यावन मामले दर्ज किए गए थे, जबकि 2019-20 में प्रदेश में कस्टोडियल डेथ के 403 मामले रिपोर्ट किए गए थे। गृह मंत्रालय के इन्हीं आंकड़ों के मुताबिक उत्तर प्रदेश पूरे देश में कस्टोडियल डेथ के मामले में नंबर वन है। बता दें कि कानपुर देहात के व्यापारी बलवंत सिंह की कस्टोडियल डेथ के बाद उनकी पत्नी शालिनी ने अखिलेश यादव को पत्र लिखकर मदद मांगी थी। उन्होंने खुद को अखिलेश यादव की छोटी बहन बताया था। इसी सिलसिले में सोमवार को अखिलेश यादव ने उनके घर पहुंचकर परिवार को सांत्वना दी। साथ ही अखिलेश ने भाजपा सरकार पर भी निशाना साधते हुए कहा कि पुलिस की पिटाई से बलवंत की जान चली गई। कस्टोडियल डेथ में यूपी नंबर वन है। भाजपा सरकार में आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। आइए सुनते हैं अखिलेश यादव की बाइट।
नंबर एक पर है देश में। ये कोई पहली घटना नहीं हुई है जहाँ पर पुलिस की वजह से थाने में पीट पीट करके जान गई हो। मुझे याद है गोंडा में उसके परिवार के लोग थाने के बाहर बैठे थे और उसके परिवार के सदस्य की अंदर पिटाई हो रही थी। और जब आवाज़ आना बंद हो गई तो परिवार के लोगों ने पूछा कि आखिरकार क्या हुआ। पुलिस पीछे से उसको मृत्यु को ले, नौजवान को लेकर के भागी। वो भी निर्दोष था। आज मैं जब इस परिवार से मिला हूं, बलवंत सिंह के चाचा, ताऊ और परिवार के सदस्य यही कह रहे थे कि थाने में उनके सामने पीट रहे थे, इतना पीटा जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं, और जान चली गई। इसमें साजिश है, षड्यंत्र है और पुलिस जिम्मेदार है इसके लिए। जो कार्रवाई हुई है, ये कार्रवाई इतने से संतुष्ट नहीं होना है। ये कार्रवाइयाँ पहले भी हुई हैं। जब पहले कस्टोडियल डेथ हुई आपने जेल भेज दिया, लेकिन आखिरकार कस्टोडियल डेथ रुक क्यों नहीं रही है? रुक इसलिए नहीं नहीं कि सरकार की नीयत साफ नहीं है। सरकार झूठे मुकदमे लगाना, झूठा फंसा देना, वसूली करना, चरम सीमा पर लूट और भ्रष्टाचार है। अगर इन हत्याओं के पीछे, इस तरह की कस्टोडियल डेथ के पीछे अगर आप जाएंगे तो पुलिस का वही चेहरा है, और आखिरकार वो चेहरा बनाया किसने, ये सबसे बड़ा सवाल है।
सुना आपने अखिलेश यादव का बयान। जैसा कि हर कस्टोडियल डेथ के बाद पुलिस लीपापोती में जुट जाती है, वैसे ही बलवंत सिंह की मौत को पहले तो पुलिस हार्ट अटैक साबित करने में जुटी रही, लेकिन दबाव पड़ने पर कुछ पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर एसआईटी की जांच बैठा दी गई। इसी तरह 2021 में अल्ताफ की हिरासत में मौत के बारे में कहा गया कि उसने टॉयलेट में जाकर फांसी लगा ली। दबाव पड़ा तो कुछ आरोपी पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया। हालांकि बाद में उनको नई तैनाती भी मिल गई। मामले में आज तक कुछ नहीं हुआ। फाइल अभी तक कोर्ट भी नहीं पहुंच पाई, जबकि बीते एक साल में करीब 20 बार थाने और घर के अंदर बयान दर्ज कराने के चक्कर में परिवार आर्थिक रूप से तबाह हो चुका है। आज सवाल सबसे बड़ा यही है कि इन निर्दोष मौतों को क्या कभी इंसाफ मिल पाएगा? इन निर्दोष मौतों के दोषी क्या कभी जेल की सलाखों के पीछे पहुंचेंगे? शायद नहीं, क्योंकि इंसाफ की दहलीज तक पहुंचते पहुंचते ये निर्दोष मौतें कई बार दम तोड़ चुकी होती हैं। परिजन सिस्टम की अंधेरी गलियों में चलते चलते थक जाते हैं और फिर हार कर, मन महसूस कर, कलेजा पकड़कर घर बैठ जाते हैं और यह सिलसिला कहीं थमता नजर नहीं आता। आज बस इतना ही। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए आप देखते रहिए aaj ki khabar.